गर्भावस्ता के समय सही प्रकार से भोजन करना मा और उसकी होने वाले बच्चे के लिए बहुत जरूरी है। दूद पिलाने वाली मा के लिए यह आवश्रक है कि वह सही भोजन करें क्योंकि बच्चे के लिए पौश्टिक तत्व मा के खाय हुए भोजन से ही दूद में आते हैं। और वह जल्दी बीमार पर जाती है। यूं तो गर्भ हवस्ता में मा का वजन बढ़ना सामान्य है किन्तु अगर मा का वजन बहुत अधिक बढ़ जाए तो यह मा तथा गर्भ में पल रहे बच्चे दोनों के लिए नुकसान दायक है। अगर मा अधिक मात्रा में ज्यादा तेल में पका हुआ खाना, बहुत मीठा खाना जैसे मिठाई, चीनी वाला शर्बत, ठंडा पे या फिर डिबे वाला जूस पीती है तो उसका वजन आवश्रक्ता से ज्यादा बढ़ सकता है जो उसके और उसके शिशू के लिए कभी-कभी मा के मुटापे से बच्चे को सामान्य तरह से जन्म दे पाना मुश्किल हो जाता है और ऑपरेशन करने का खत्रा बढ़ सकता है गरभावस्ता में अगर मा अधिक वजन पढ़ा ले तो बच्चे के लिए सही प्रकार से विक्सित होना मुश्किल हो जाता है बच्चा या तो समय से पहले जन्म ले लेता है या फिर स्वास्थी सम्भंधी जन्म जात समस्याओं के साथ जन्म लेता है जिससे मा के लिए उसकी देखबाल करना कठिन हो जाता है मा बनना बहुत महत्वपूर्ण और जिम्यदारी का कार्या है और यह सच है कि बच्चे के जन्म होने से पहले ही मा अपने परिवार को स्वस्थ बनाने की क्षमता रखती है